नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। pension से जुड़ा हुआ एक और नया ताज़ा update, latestnews आप सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था पेंशन धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। यदि आप भी इन सभी pension में से किसी भी एक pension का लाभ ले रहे हैं, आपकी pension बनी हुई है, आज की यह ताज़ा जानकारी latestnews आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। samaj kalyan vibhag की तरफ से एक बड़ी सूचना जारी की गई है, जिसमें पेंशन धारकों को बड़ा झटका दिया गया है। पैंतालीस हजार से ज़्यादा लोगों की pension को रोक लिया गया है। अब उन पेंशन धारकों को तीन हज़ार रुपये तीन हज़ार रुपये pension राशि नहीं दी जाएगी और इन लाभार्थियों की जो pension है, pension को ब्लॉक कर दिया गया है, इनको भी तीन तीन हज़ार रुपये pension राशि नहीं दी जाएगी। इसके पीछे क्या कारण है, क्या रीज़न है, डिटेल वाइज में आपको जानकारी मिलने वाली है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। सभी दिव्यांग, विधवा और वृद्धावस्था कुष्ठ अवस्था पेंशन धारकों जो pension राशि दी जा रही है वह दोनों राज्य सरकार को मिलाकर दी जाती है। सबसे पहले आपकी आती है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार, यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट। उसके बाद आता है आपका राज्य सरकार, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट। दोनों को मिलाकर ही आपके बैंक खाते तक pension राशि को पहुंचाया जाता है और सभी राज्यों में अलग-अलग pension राशि दी जाती है और जो महीना है महीने के अंतराल पे आपको ये pension राशि दी जाती है। यानी कि यदि हम बात करें उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में एक हज़ार रुपये प्रति महीने के हिसाब से आपको pension दी जा रही है। तो ये pension राशि आपको हर महीने नहीं दी जाएगी, तीन महीने के बाद चौथे महीने में, यानी कि तीन महीने के बाद चौथे महीने में सीधे आपके तीन हज़ार रुपये हो जाते हैं। ये pension राशि दिव्यांगों को दी जा रही है और यानी कि दिव्यांगों को तो दी जा रही है, विधवा महिलाओं को दी जा रही है और वृद्धावस्था पेंशन धारकों को दी जा रही है। लेकिन जो कुष्ठ रोग से पीड़ित व्यक्ति हैं उन्हें हर महीने तीन हज़ार रुपये pension राशि दी जाती है। यदि दोस्तों हम बिहार राज्य की बात करें तो बिहार राज्य में चार चार सौ रुपये प्रति महीना pension दी जाती है। दिल्ली राज्य में भी दो हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति महीना pension दी जाती है और हरियाणा में भी दो हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति महीना pension राशि दी जाती है। यानी कि किसी राज्य में प्रति माह pension दी जा रही है अलग pension राशि को निर्धारित करके, और किसी राज्य में तीन महीने के बाद चौथे महीने में pension राशि सरकार ट्रांसफर करती है। डिटेल वाइज में pension को जान लेते हैं कहाँ की ये खबर है और क्या इसके पीछे क्या कारण है। देखिए दोस्तों, प्रदेश राज्य में दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था और kushtawasta pension को लेकर करवाए जा रहे सत्यापन कार्य में samaj kalyan vibhag को एक बड़ी गड़बड़ी मिली है। वेरिफिकेशन के दौरान पता चला है कि pension का लाभ उन तेरह हजार से ज़्यादा लोगों को मिल रहा है जो इस दुनिया में है ही नहीं, मतलब उनकी मृत्यु यानी कि मौत हो चुकी है, लेकिन फिर भी उनके खाते में pension ट्रांसफ़र किए जा रहे हैं, pension राशि उनको दी जा रही है। इसी के साथ ही पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा ऐसे लाभार्थी पाए गए हैं जो अपने पते पर ही नहीं रहते हैं। जिला समाज कल्याण अधिकारियों ने बताया कि ऐसे लोगों की pension को ब्लॉक कर दी गई है, यानी कि उन्हें pension नहीं दी जाएगी। वेरिफिकेशन पूरी होने के बाद ही उन्हें pension दी जाएगी। विभाग ने इन सभी pension धारकों को अपना आधार प्रमाणीकरण करने के लिए बोला गया है। जब तक आप अपना आधार प्रमाणीकरण नहीं कराएंगे, pension का ekyc नहीं कराएंगे, तो आपको pension का लाभ नहीं दिया जाएगा। वहीं मृत pension धारकों के मामले में samaj kalyan vibhag उनकी मृत्यु को, मृत्यु को लेकर जानकारी जुटा रहा है। दरअसल प्रदेश सरकार के samaj kalyan vibhag के निर्देश पर हरदोई जिले में वृद्धावस्था pension को लेकर वेरिफिकेशन का कार्य किया जा रहा है। वेरिफिकेशन के दौरान pension धारकों का आधार प्रमाणीकरण कराया जाता है। समाज कल्याण के निर्देश के बाद जिला अधिकारी samaj kalyan vibhag को सभी वृद्धावस्था pension धारकों का सत्यापन करने का निर्देश दिया गया था। समाज कल्याण अधिकारी के मुताबिक जिले में एक लाख बयालीस हजार चार सौ पचानवे वृद्धावस्था pension धारक हैं, जिनमें से सभी सब यानी कि अभी तक सत्तानवे हजार तीन सौ अट्ठानवे लोग पूरी तरह से पात्र पाए गए हैं, जबकि पैंतालीस हजार चार सौ सत्तर pension धारक अपने पते पर ही नहीं मिले हैं। समाज कल्याण अधिकारी के मुताबिक तेरह हजार आठ सौ तीन pension धारकों के मृत होने की भी जानकारी लगी है। उन्होंने बताया कि पैंतालीस हजार चार सौ सत्तर pension धारक की pension रोक दी गई है और सभी को आधार का यानी कि आधार का प्रमाणीकरण करने का निर्देश दिया गया है। वहीं इनमें जो तेरह हजार आठ सौ तीन मृत pension धारक मिले हैं, उनके बारे में विभाग यह पता लगाने की कोशिश कर रहा है कि उनमें से कितने लोगों की मृत्यु कब हुई और उन्हें, उन्हें मृत रहते हुए कितने दिन वृद्धावस्था pension का लाभ आ, मिल रहा था, ले रहे थे। समाज कल्याण अधिकारी के मुताबिक ऐसा होने पर मृत pension धारकों के खाते में pension को वापस भी लिया जाएगा। उन्होंने बताया कि वृद्धावस्था pension को लेकर करवाए जा रहे वेरिफिकेशन के काम को samaj kalyan vibhag ने सत्तानवे प्रतिशत पूरा कर लिया गया है।
मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार यह पता चला है कि यह जानकारी उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले की है। इसी प्रकार से उत्तर प्रदेश के हर एक जिले में वेरिफिकेशन का कार्य किया जा रहा है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि कुछ राज्य सरकार ऐसी हैं जिनमें आपका jeevan parmanikaran यानी कि जीवन सत्यापित किया जा रहा है, jeevan parmanikaran आपका मांगा जाता है और कुछ राज्य सरकार ऐसी है जिनमें आपका आधार प्रमाणीकरण आपको कराना ही होगा यदि आप अपनी pension का लाभ लेना चाहते हैं। सभी राज्यों के pension pension को लेकर नियम अलग अलग बनाए गए हैं। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। दोस्तों, यदि आपने वेरिफिकेशन नहीं कराया, आप pension प्राप्त करना चाहते हैं तो आप जितनी जल्द हो सके वेरिफिकेशन करा लीजिए, आपको pension का लाभ तभी दिया जाएगा। यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।